गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं package installer keep stopping के एरर के बारे में। अगर आपके पास android मोबाइल है, किसी भी ब्रांड का मोबाइल हो, अगर आपको कुछ इस तरह से शो करता है बार बार package installer keep stopping, आपके मोबाइल में आप कुछ काम कर रहे होते हैं, बार बार ये पॉपअप आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, ऐप इन्फो और क्लोज ऐप। दोनों में से आप कोई भी ट्राई कर लें, या तो क्लोज ऐप कर लें, फिर थोड़ी देर बाद आपको ये पॉपअप शो हो जाएगा। ऐप इन्फो में जाएँ तो भी आपको ये फिर से शो हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसका प्रॉपर सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसको सॉल्व करने के लिए आपको सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना है। सबसे पहला काम क्या करना है, आपके मोबाइल में होगा रिबूट का ऑप्शन। सबसे पहले तो मोबाइल को रिबूट करें या फिर ऑन ऑफ कर लें या फिर रिस्टार्ट कर लें अपने मोबाइल को। फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपको काम करना होगा। देन उसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स आ रहा है, मैनेज ऐप्स पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर सर्च बार आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर ऊपर की तरफ थ्री डॉट, थ्री डॉट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर शो सिस्टम ऐप्स होगा, आप सबसे ऊपर जैसे हाइड सिस्टम सर्विस है, यहाँ पर शो सिस्टम होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, कुछ इस तरह से क्लिक करेंगे, शो ऑल ऐप्स पर क्लिक कर लीजिएगा। शो ऑल ऐप्स पर जैसे आप क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर सर्च बार देखने को मिल जाएगा। सर्च बार में आपको क्या सर्च करना है, package installer, या फिर आप यहाँ पर मैनुअली तरीके से सर्च कर सकते हैं package installer. तो कर लेते हैं स्क्रॉल करके package installer को सर्च। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है package installer, देख सकते हैं यहाँ पर दो package installer हैं, ये और एक ये। आप यहाँ पर देखिएगा जो दो package installer हैं, एक है 52.68 MB और एक यहाँ पर KB में है। तो आपको ये MB में जो देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर क्लिक करिए। यहाँ से क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है नीचे की तरफ, क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। सबसे पहले तो आपको package installer का क्लियर ऑल डेटा करना होगा। देन उसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग्स में ही आपको सर्च बार देखने को मिलता है ऊपर की तरफ, यहाँ पर रीसेट लिखिएगा। तो यहाँ पर रीसेट लिखते हैं। तो रीसेट लिखने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग देखने को मिलेगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा हुआ है reset wifi mobile network and Bluetooth. तो आपके मोबाइल में अगर आपके पास oppo, वीवो या अदर कंपनी का मोबाइल है, मेरे पास तो Xiaomi का है, इसमें सिर्फ सेटिंग्स रीसेट नहीं कर सकते हैं जिससे कि हमारे मोबाइल की सारी सेटिंग्स रीसेट हो जाए। मेरे पास यहाँ पर ये मॉडल है जो इसमें वो ऑप्शन नहीं है। अगर आप यहाँ पर लिखेंगे रीसेट सेटिंग्स तो आपके मोबाइल की ऑल सेटिंग्स को आप रीसेट कर सकते हैं। आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग्स, तो आप रीसेट ऑल सेटिंग्स पर क्लिक कर लीजिएगा। बट मुझे यहाँ पर ऑप्शन मिलता है रीसेट वाईफाई मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ, ये सेटिंग्स मैं रीसेट कर सकता हूँ। अगर आपके मोबाइल में रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन है तो रीसेट ऑल सेटिंग कर लीजिए। और फाइनली अगर आपको रीसेट ऑल सेटिंग नहीं देखने को मिलती तो आपको फैक्ट्री रीसेट देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। और यहाँ से एक बात बात का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप फैक्ट्री रीसेट करें उससे पहले आपके कॉन्टैक्ट, फ़ोटो, वीडियोज़, ऐप्स या फिर अकाउंट्स, गूगल अकाउंट्स जो होंगे, या फिर आपका एस आपके मोबाइल में कोई भी डेटा होगा उसको आप जो है अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में डाल लें या दूसरे मोबाइल में डाल लें, क्योंकि जब आप फैक्ट्री रीसेट करेंगे तो सारा डेटा आपका डिलीट हो जाएगा, आपका मोबाइल न्यू जैसा हो जाएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। जैसे फैक्ट्री रीसेट कर लेंगे problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर package installer का एरर फिर भी आपको दिखाता है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन आपके लिए लेकर आऊँगा। चलो bye, take care, love you all.